नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम है प्रोसंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हैल दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सिखेंगे ये एक लॉंग रेंज नॉन कॉन्टेक्ट एसी लाइन टेस्टर सर्कुट है तो चलिए सुरू करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा चारपीस BC547 ट्रांजिस्टर उसके बाद एक ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हम दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस पॉइंट के साथ दूसरा ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हम तीसरे ट्रांजिस्टर के बेस पॉइंट के साथ और तीसरा ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हम चौथे ट्रांजिस्टर के बेस पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। उसके बाद ये तीन ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पॉइंट हम एक साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक BC557 ट्रांजिस्टर और एक LED बल्ब, उसके बाद इस ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हम इस पॉइंट के साथ और बेस पॉइंट हम इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे, उसके बाद LED का positive point हम इस transistor के collector point के साथ और negative point हम इस transistor के emitter point के साथ solder कर देंगे, उसके बाद देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक मोटा copper wire का टुकड़ा, उसके बाद इस copper wire को हम एक स्कुडाय भर के उपर ऐसे turn कर लेंगे, तो दोस्तों ये एक coil जैसा हो जाएगा, उसके बाद इस coil को हम इस transistor के base point के साथ solder कर देंगे, उसके बाद देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा दो पीस तार का टुकड़ा, उसके बाद एक तार हमें solder करना है इस point के साथ, उसके बाद दूसरा तार हम इस point के साथ folder कर देंगे, तो दोस्तों ये दो तार हो गया इस circuit का power supply का दो तार, तो दोस्तों ये circuit complete हो चुका है, तो चलिए अब हम इस circuit को चेक करके देखते हैं, तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक long range non contact ac line tester circuit अपने घड़ पे बना सकते हैं, तो दोस्तों आज इतना ही, आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में, तब तक के लिए, बाइफ्रेंज और थैंक्स फॉर वाचिंग.